Good morning everyone, welcome to PW OnlyIAS। दोस्तों बात करें अगर हम द हिंदू के फ्रंट पेज की, तो यहाँ पर आपको नोटिस करने को मिलेगा कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो फॉर्मर दिल्ली डेप्टी सीएम है मनीष सिसोदिया जी, उनको यहाँ पर बेल ग्रांट कर दी गई है। अब एक्चुअल में अगर आप थोड़ा नोटिस करोगे तो लगभग पिछले सत्रह महीने से ये जेल के अंदर थे और यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने ना ईडी को और सीबीआई को ये बात बोली है कि जब हम बात करते हैं ना एक इंसान की, तो एक इंसान के लिए पर्सनल लिबर्टी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है, राइट। और आप नोटिस करोगे इतने लंबे टाइम से ये जेल के अंदर है, पर बिना ट्रायल के जब इतने लंबे टाइम तक कोई जेल में रहता है ना, तो उस केस में उसकी पर्सनल लिबर्टी इंपैक्ट होती है। Plus at the same time जब उस इंसान को स्पीडी ट्रायल नहीं मिलता, ये एक तरह से आर्टिकल 21 जो फंडामेंटल राइट है हमारा, राइट टू लाइफ, उसका भी एक तरह से वायलेशन हमें देखने को मिल जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी बोला कि देखो जेल एक एक्सेप्शन होती है, जो बेल होता है वो नॉर्म होता है। दरअसल में ईडी और सीबीआई यहाँ पे कोशिश ये कर रहे थे, इनकी बात ये थी कि जो लोअर कोर्ट्स है वहां पर जाके पहले इनको अपनी बेल यहाँ पे कोशिश करनी चाहिए, पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि नहीं, ये कोई सांप सीढ़ी का खेल नहीं है। बहुत सारे केसेस के अंदर ऐसा देखने को मिल रहा है कि जो बेल जो अपने आप में एक नॉर्म होती है एंड जेल अपने आप में एक्सेप्शन होती है, वो लोअर कोर्ट्स यहाँ पे फॉलो नहीं कर रहे, जो कि एक गलत बात है। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 21 की बात करी, किस तरह से एक इंसान की पर्सनल लिबर्टी को अपहोल्ड करने की जरूरत है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि ट्रायल इतना लंबा खिंच जाए या ट्रायल शुरू होने में इतना ज़्यादा टाइम लग जाए कि उस इंसान के कई कई महीने, कई कई साल जेल में चले जाएं बिना पनिशमेंट ग्रांट किए हुए। ये चीज़ अपने आप में गड़बड़ हो जाती है, ऐसा यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का कहना था। इसके साथ में अगर हम बात करें, देखो कल जो है वो नीट पीजी का एग्जाम है, यानी कि 11 अगस्त को। इसके रिगार्डिंग मुद्दा भी सुप्रीम कोर्ट में गया। देखो नीट यूजी के रिगार्डिंग आप जानते होंगे बहुत लंबे टाइम तक मुद्दा चलता रहा, पर जब हम बात करते हैं ना नीट पीजी की, नीट पीजी का मुद्दा भी कोई छोटा मुद्दा नहीं है। तीन बार लगभग इनका जो पेपर है नीट पीजी का वो ऊपर नीचे हुआ है, कभी पोस्टपोन हुआ है, राइट, कभी पेपर लीक के बीच में खबरें आती हैं। हालांकि सरकार ने उनको मना कर दिया कि ऐसा कोई पेपर लीक नहीं था, पर पेपर पोस्टपोन बहुत ज़्यादा बार हुआ है। अब फाइनली कल ग्यारह अगस्त को इनका यहाँ पे पेपर होना है। इस केस में भी हुआ पता क्या है कि सेंटर्स पहले बहुत ज़्यादा हुआ करते थे, बारह सौ तेरह सौ सेंटर्स हुआ करते थे, पर यहाँ पर इनको कम करके अब पाँच सौ कर दिया गया है। अब काफ़ी बच्चों का ये कहना है कि हमें अपने सेंटर तक जाने के लिए हज़ार किलोमीटर, पाँच सौ किलोमीटर, ऐसे बहुत लंबा लंबा डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ रहा है। अब देखो कोशिश यहाँ पे ये थी कि कहीं ना कहीं लीक के लीक रोका जा पाए तो कम सेंटर्स करे गए हैं, पर उससे कई बच्चों को तकलीफ हुई, तो मुद्दा सुप्रीम कोर्ट के अंदर गया। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कोई दिक्कत नहीं है, सेंटर्स कम है, we understand, पर इसको दोबारा पोस्टपोन करना अपने आप में बहुत गड़बड़ बात हो जाएगी, तो इसलिए अभी के लिए ये कल ही एग्जाम होगा। साथ में अगर हम बात करें देखो रेसलिंग की, ओलंपिक्स के अंदर हमें एक और ब्रॉन्ज मेडल हमें देखने को मिल गया है।
राइट। जो रेसलर हैं अमन सरावत जी, इन्होंने यहाँ पर 57 केजी कैटेगरी मेंस के अंदर यहाँ पर पेरिस ओलंपिक्स के अंदर एक ब्रोंज मेडल यहाँ पे जीता है, राइट। दोस्तों डेट है आज की 10 अगस्त 2024 एंड आप सभी का स्वागत है आज के Prelim Booster न्यूज़ डिस्कशन के अंदर। हमें एक जो टॉपिक आज डिस्कस करना है that is cheque truncation system, जिसको हम सीटीएस के नाम से जानते हैं। देखो, क्या आप लोग चेक के बारे में जानते हो? हाँ सर, चेक तो हमने देखा भी है, राइट। ये जो वर्ड है ना साथ में ट्रंकेशन, ट्रंकेशन को जब मैं वर्ड यूज करता हूँ English में, इसका मीनिंग होता है शॉर्टन करना या किसी चीज को तेज करना, क्विक करना, ठीक है। अब एक्चुअली आप इस चीज को समझना, पहले पता क्या होता था, जैसे मान लो मैं हूं यहाँ पे, ठीक है ना, और मैंने आपको यहाँ पे चेक दिया, ठीक है। अब आप जाते थे अपने बैंक के पास जाते थे, राइट। वो बैंक जाके फिर आपके चेक को देखता था, फिर वो दूसरे बैंक उसको फिजिकली ट्रांसफर करता था, तब कई दिनों के बाद जाके आपको पैसा मिलता था। पता है क्यों? क्योंकि यहाँ पर ना चेक क्या हो रहा है, फिजिकली ट्रांसफर हो रहा है, एक ब्रांच से दूसरे बैंक भेजा जा रहा है, उसमें टाइम तो लगना ही लगना है, बिल्कुल ठीक बात है। अब जब मैंने बात करी सीटीएस की, चेक ट्रंकेशन, ट्रंकेशन का मतलब मैंने आपको बताया था तेज करना है किसी चीज को। जब हम इसकी बात करते हैं ना, इस केस में फिजिकल ट्रांसफर नहीं होता चेक का, इसका इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसफर होता है, समझे। जैसे मान लो मैंने आपको चेक दिया, ठीक है, आप यहाँ पे चेक लेके अपने बैंक के पास चले गए, ठीक है। अब बैंक ने पता क्या किया, आपके बैंक ने फिजिकली दूसरे बैंक को आपका चेक नहीं भेजा, उसने यहाँ पर उसका magnetic ink character recognition data और इमेजेस, उसकी फोटो खींच ली और जो थोड़ा बहुत डेटा था वो यहाँ पे उसने कैप्चर कर लिया। ये गया क्लियरिंग हाउस के पास, क्लियरिंग हाउस ने उस बैंक के पास यहाँ पे इस चीज को भेजा जहां से पैसे निकलने हैं, राइट। एंड यहाँ पर अकॉर्डिंगली इसने एक्सेप्ट किया एंड अकॉर्डिंगली पेमेंट को प्रोसेस कर दिया। तो आपको ना बहुत जल्दी से इसके अंदर आपके अकाउंट में पैसा आ जाएगा। This is how it works. कहने का अर्थ बहुत सिंपल सा है, जब से हमने चेक ट्रंकेशन सिस्टम को स्टार्ट किया है तब से फिजिकल ट्रांसफर ऑफ चेक्स रुक चुका है। अब फिजिकली कैश आपका जो चेक होता है वो ट्रांसफर नहीं होता, उसका ऑनलाइन डेटा आपके फोटोज के माध्यम से एमआईसीआर डेटा वो ट्रांसफर कर दिया जाता है। जो भी प्रेजेंटिंग बैंक होता है उसके पास ही डेटा सारा रहता है एंड कॉमन वेयर हाउस के अंदर फिजिकल चेक भी उसके पास स्टोर रहते हैं, पर पैसा भेजने के लिए आपका बैंक से दूसरे बैंक आपका चेक नहीं जाता। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है चेक ट्रंकेशन सिस्टम के अंदर। तो आरबीआई द्वारा अंडरटेक किया जाता है ताकि फिजिकल चेक्स को हम यहाँ पे रोक पाएं, राइट। यहाँ पर एमआईसीआर डेटा को कैप्चर किया जाता है, आपकी इमेजेस वगैरह यहाँ पे देखी जाती है, तो ऑनलाइन एक मेथड यहाँ पे हो जाएगा चेक को क्लियर करने का, ठीक है ना। तो प्रॉपर यहाँ पे सिक्योरिटी आर्किटेक्चर भी होता है ताकि कोई इशू ना आए, ठीक है। डेटा स्टोरेज एंड रिट्रीवल आसान हो जाता है, रिस्क इसके अंदर कम हो जाते हैं, क्योंकि कई बार ना लोग क्या करते हैं ना, अपने चेक को भी कुछ फर्जीवाड़ा करने की कोशिश करते हैं, तो उसको भी हम यहाँ पे रोक सकते हैं। सारे चीज़ें आपको बहुत कम टाइम के अंदर यहाँ पे मिल जाते हैं अपने पैसे, कॉस्ट सेविंग हो जाती है, ठीक है ना, क्योंकि अब एक बैंक से दूसरे बैंक नहीं भेजना पड़ रहा, तो जो भी सारा चीज़ें थी ट्रांसपोर्टेशन वगैरह वो भी कहीं ना कहीं कम हो जाएगा, शॉर्टर क्लियरिंग साइकिल, ये सारे बेनिफिट्स हैं सीटीएस के।
तो सर ये तो हमें पता था सीटीएस, ये तो चल ही रहा है, मतलब सिस्टम ऐसा थोड़ी है कि आज ये चीज़ हुई है, बिल्कुल ये चीज़ चल रही थी, नो डाउट अबाउट it. पर यहाँ पर आरबीआई गवर्नर जी ने ना इसके अंदर थोड़ा सा बदलाव किया है सीटीएस के अंदर। देखो सीटीएस सिस्टम ना अभी तक कैसे चल रहा था, बैच के अंदर। बैच के मतलब क्या होता है, जब बहुत सारे इकट्ठी चीजों को, बहुत सारी टास्क को इकट्ठा या जब एक तरह से भेजा जाता है। कहने का अर्थ क्या है, मान लो एक बैंक है, अब बैंक के पास चेक आ गए, अब बैंक ने सुबह चेक लिया किसी से, दोपहर में लिया, शाम में लिया, इस तरह से काफी सारे चेक हो गए। अब इनका एक बैच बनाने के बाद ना अब इनको भेजा जाएगा। तो जब भी मान लो जो बंदे ने सुबह यहाँ पे चेक जमा करा रखा है, इसको तो बहुत लंबे टाइम तक वेट करना पड़ रहा है उस चेक के आगे प्रोसेसिंग होने के लिए, क्योंकि यहाँ पे सिस्टम क्या था, एक ग्रुप के अंदर चीजों को भेजा जाता है, एक बैच के अंदर भेजा जाता है। नॉर्मली दिन के अंत के ऊपर भेजा जाता है, किसी का दो दिन के अंत पे भेजा जाता है, जिस वजह से चेक ट्रंकेशन सिस्टम में भी ना दो से तीन दिन लग जाते थे कई बार, डिपेंडिंग अपॉन की कितनी प्रोसेसिंग है। अब यहाँ पर आरबीआई गवर्नर जी ने बोला नहीं, अब हम चलेंगे किसकी तरफ, अब हम चलेंगे कंटिन्यूअस क्लियरिंग की तरफ। कंटिन्यूअस क्लियरिंग में क्या होगा, चेक को जो प्रोसेस करना होगा ना वो रियल टाइम में करना होगा या फिर नियर रियल टाइम के अंदर, मतलब जैसे ही चेक आया उसके कुछ ही टाइम के अंदर आप उसको प्रोसेसिंग उसकी स्टार्ट कर देंगे। ऐसा नहीं होगा कि शाम को ही जा रहा है, सारे के सारे इकट्ठे जा रहे हैं या फिर दो दिनों के बाद जा रहे हैं, नहीं, अब लगभग रियल टाइम के अंदर ही चेक्स को यहाँ पर हम यहाँ पर कंटिन्यूसली क्लियर करते जाएंगे, तो जिससे चेक्स आसानी से क्लियर होंगे एंड अकॉर्डिंगली सामने वाले बंदे के पास पैसा जल्दी से जल्दी पहुंच पाएगा, इतना लंबा टाइम नहीं लगेगा। तो I hope आपको सीटीएस सिस्टम भी समझ आ गया था, जिसके अंदर चेक्स फिजिकली ट्रांसफर नहीं होते हैं। अभी तक सिस्टम क्या था, बैच प्रोसेसिंग का, अब हम मूव कर रहे हैं किसकी तरफ, कंटिन्यूस क्लियरिंग की तरफ। ये पॉइंट आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट दोस्तों हमारा टॉपिक है Wainganga Nalganga river linking project के बारे में। मैं थोड़ा सा ना आपको यहाँ पर ना महाराष्ट्र की तरफ लेके चलता हूँ। देखो महाराष्ट्र में आप लोग जानते होंगे, जब मैं बात करता हूँ ना विदर्भ रीजन की, तो विदर्भ रीजन को बहुत ही जाना जाता है इस वजह से कि यहाँ पर बहुत बार हमें सूखा देखने को मिल जाता है। इवन काफ़ी सारे रीजन्स हैं आपके मराठवाड़ा के ना, जहाँ पर भी आपको सूखा देखने को मिल जाएगा। एंड इवन आपके विदर्भ हो गया, आपके मराठवाड़ा हो गया, यहाँ पर लोगों के कुछ एक एरियाज के बाद, सारे एरिया तो नहीं बोलना चाहिए, कुछ एक एरियाज के अंदर ना हमें इरिगेशन के लिए, पीने के पानी के लिए, इंडस्ट्रियल पर्पसेस के लिए पानी की एक कमी देखने को मिलती है। बिल्कुल ठीक बात है। ऑन द अदर हैंड हमें यहाँ पर एक रिवर देखने को मिल जाएगी, हम जानते हैं वेन गंगा रिवर के बारे में। अब जब मैं बात करता हूँ ना वेन गंगा रिवर की, यहाँ पर आप इस रिवर को देख पाओगे। वेन गंगा रिवर दरअसल में ना आपके जो गोदावरी नदी है उसकी आपको ट्रिब्यूटरी देखने को मिल जाएगी, ठीक है, गोदावरी, राइट। मैं थोड़ा सा पहले वेन गंगा के बारे में बता दूं। गोदावरी रिवर की ये ट्रिब्यूटरी है, ये आपकी वेन गंगा रिवर आपकी महादेव हिल से राइज करती है in Seoni district of Madhya Pradesh. ये एक तरह से जब वेन गंगा आपकी वर्धा रिवर के साथ मिलती है ना, उसके बाद प्रणहिता बन जाती है। प्रणहिता ही आपकी इसकी गोदावरी नदी की आपकी बहुत मेजर ट्रिब्यूटरी आपको देखने को मिल जाती है, ठीक है, ये बात हमें पता है। अब क्योंकि देखो जो ये नदी है वेन गंगा, इसमें हमें ठीक ठाक पानी हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है, तो हम कोशिश पता क्या कर रहे हैं, हमारी ये कोशिश ये है कि इस नदी का जो पानी है वो यहाँ पर हम इसको नाल गंगा रिवर के साथ यहाँ पर लिंक कर दें वेन गंगा को, एंड अकॉर्डिंगली ये पूरा रीजन के अंदर जो भी इश्यूज थे, चाहे इरिगेशन के लिए पानी नहीं था, ड्रिंकिंग पर्पसेस के लिए पानी नहीं था, इंडस्ट्रियल पर्पसेस के लिए पानी नहीं था, हम वो पानी यहाँ तक प्रॉपरली पहुंचा पाए। ये है आपका Wainganga Nalganga river linking project. Wainganga के बारे में आपको एक्सप्लेन कर ही दिया। जब मैं बात करता हूँ नाल गंगा की, ये दरअसल में रिवर पूर्णा की आपको लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी देखने को मिल जाएगी, जो कि अपने आप में एक तापी रिवर की ट्रिब्यूटरी है। तो इन दोनों को यहाँ पे कनेक्ट करा जाएगा, जिससे कहीं ना कहीं ये सारे जो आप एरियाज देख रहे हो, ये सारे डिस्ट्रिक्ट्स आप देख रहे हो, इन सबको यहाँ पे अच्छे से पानी मिल पाएगा। बुल्ढाना हो गया, अकोला, अमरावती, वर्धा, नागपुर, यवतमाल, ये सारे डिस्ट्रिक्ट्स तक यहाँ पे अकॉर्डिंगली यहाँ पे पानी अच्छे से पहुंच पाएगा। अब होता दरअसल में देखो ये भी है ना कि जब हम बात करते हैं ना आपके वेन गंगा की, तो वेन गंगा के अंदर पानी अच्छा खासा देखने को मिल जाता है, एंड कई बार इतना ज़्यादा पानी होता है कि उसकी वजह से गढ़चिरौली वाले रीजन के अंदर ना फ्लड्स हो जाते हैं, वहाँ पर फ्लड आ जाता है। तो कहीं ना कहीं जो एक्सेस पानी है, अगर हमने एक्सेस पानी यहाँ पे ट्रांसफर कर दिया तो एक तो पहली फायदा ये हुआ कि गढ़चिरौली के अंदर फ्लड्स नहीं आएंगे, and at the same time ये पूरे रीजन के अंदर पानी के जो भी इश्यूज आ रहे थे उनको भी हम यहाँ पे टैकल कर पाएंगे। तो इस तरह से इस पर्टिकुलर रिवर लिंकन प्रोजेक्ट को अभी यहाँ पर महाराष्ट्र सरकार की कैबिनेट के द्वारा यहाँ पर अप्रूवल दे दिया गया है। ठीक है, यहाँ पर देख लीजिए लगभग 426 किलोमीटर की आपको लिंक कैनाल्स आपको देखने को मिल जाएंगी, जिसके माध्यम से यहाँ पे पानी सप्लाई किया जाएगा एंड अकॉर्डिंगली उस एरिया की प्रॉपर डेवलपमेंट भी हो पाएगी। ठीक है, तो ये कुछ पॉइंटर्स थे इस प्रोजेक्ट के बारे में जो आपको जानने चाहिए। अगला दोस्तों हमारा जो टॉपिक है that is Kasturi cotton Bharat programme. अब दोस्तों जब मैं बात करता हूँ ना कस्तूरी कॉटन भारत प्रोग्राम की, तो दरअसल में ये एक ऐसा इनिशिएटिव है हमारी जो टेक्सटाइल मिनिस्ट्री है, बेसिकली भारत सरकार की तरफ से जो टेक्सटाइल मिनिस्ट्री है, plus at the same time textile trade bodies हो गया, इंडस्ट्री हो गया, कोशिश एक तरह से ये है कि जो भी भारत में कॉटन ग्रो करी जाती है उसकी जो प्रीमियम वैल्यू होती है उसके तरह से ही हम उसको प्रॉपरली स्पेसिफाई कर पाएँ। कहने का सिंपली ये है कि हमें पता होना चाहिए कि कौन सी कॉटन भारत की तरफ से है, तो उसके लिए प्रॉपर उसकी ट्रेसेबिलिटी, सर्टिफिकेशन एंड ब्रांडिंग करने का यहाँ पे प्रयास है इस कस्तूरी कॉटन भारत प्रोग्राम के माध्यम से। अब आप पूछेंगे हम करेंगे कैसे इस चीज़ को। देखो एक ना प्रोसेस होता है आपका जिसको हम बोलते हैं गिनिंग। एक्चुअल में क्या है कि जब मैं बात करता हूँ आपका पूरा स्पिनिंग प्रोसेस का ना, तो उसमें बहुत सारे प्रोसेस होते हैं, बट एक प्रोसेस होता है गिनिंग का। इसमें क्या होता है, जब मान लीजिए आपने कॉटन का जो सीड है उसको कलेक्ट कर लिया अपने खेत से। अब ये जो कॉटन का सीड हुआ इसको हमें अलग अलग तरह से सेपरेट करना पड़ेगा। इसमें सीड हो गया, कुछ फॉरेन पार्टिकल हो गया, कुछ आपके लिंट वगैरह हो गया, उनको सबको सेपरेट किया जाता है। तो बेसिकली कहने का मीनिंग ये है कि गिनिंग प्रोसेस के माध्यम से ना हम क्या करते हैं, हमारे जो साफ कॉटन होता है हम उसको सेपरेट करते हैं बाकी और चीज़ों को रिमूव करते हुए। जब हम इस चीज़ को रिमूव करेंगे अकॉर्डिंगली हमारे पास यहाँ पे हम उसको ट्रेस कर पाएंगे, हम सर्टिफाई कर पाएंगे एंड ब्रांड कर पाएंगे कि ये रही भारत की कॉटन। एंड अकॉर्डिंगली यहाँ पर उसकी वजह से जब हमने स्पेसिफाई कर दिया भारत की कॉटन है तो वहाँ पर हमें अच्छी खासी प्रीमियम वैल्यू मिल पाएगी। यही है आपका कस्तूरी कॉटन भारत प्रोग्राम। समझ पाए इस चीज़ को? तो आप नोटिस कर पाओगे इसको इंप्लीमेंट करने वाली जो एजेंसी है that is cotton textile export promotion council. साथ ही साथ इसके लिए यहाँ पर डिजिटल प्लेटफॉर्म भी क्रिएट किया गया है ताकि प्रॉपर जो इन्फॉर्मेशन है, अपडेट्स हैं इन इनिशिएटिव्स के बारे में वो दिए जा पाएँ। आपके जो गिनर्स के लिए जो मैंने प्रोसेस बताया ना गिनिंग, वो उनको करने वाले कौन होते हैं, गिनर्स, उनके लिए यहाँ पर प्रोसेस को पूरा हाईलाइट किया गया है एंड किस तरह से हमारे इंडियन कॉटन को ब्रांड करने के माध्यम से उसको हम यूनिक बना सकते हैं, ये यहाँ पर फोकस है। एट द सेम टाइम इसकी ट्रेसेबिलिटी को बेहतर करने के लिए हम यहाँ पर क्यू आर कोड्स वगैरह लगाएंगे, ठीक है ना, सप्लाई चेन के माध्यम से सारी चीज़ें को टैग किया जाएगा ताकि ये बेनिफिट हमें यहाँ पे मिल पाए। इसके साथ ही साथ ना ट्रेसेबिलिटी और ट्रांजैक्शन सर्टिफिकेट्स भी होंगे, इवन ब्लॉकचेन का भी यहाँ पे इस्तेमाल किया जाएगा। माइक्रोसाइट्स, माइक्रोसाइट्स दरअसल में ना कुछ इंडिविजुअल आपके वेब पेज आपको क्रिएट किए जाएंगे यहाँ पर, ताकि उसके माध्यम से भी ये जो टेक्नोलॉजी है जहाँ पर वेरिफिकेशन वगैरह हो रहा है वो सारी चीज़ें यहाँ पे करी जा पाएँ। तो ये है आपका कस्तूरी कॉटन भारत प्रोग्राम। अब ध्यान रखने वाली बात यह है कि आपके नेशनल लेवल के ऊपर चलेगा, इस वजह से स्टेट लेवल के ऊपर से कोई फंड का एलोकेशन यहाँ पर नहीं है। इसकी प्रमोशन करी जाएगी national as well as international platform के ऊपर। This is Kasturi cotton Bharat programme. Next दोस्तों हमारा टॉपिक बिल्कुल छोटा सा है, मित्र शक्ति के बारे में। इवन यूपीएससी ने इसके बारे में क्वेश्चन पूछा भी था इस साल। तो जो एक्सरसाइज मित्र शक्ति है वो भारतीय और श्रीलंकन आर्मी के बीच में आपको देखने को मिल जाएगी। अब इनका टेंथ एडिशन यहाँ पे स्टार्ट होने जा रहा है। कहाँ पर? श्रीलंकन सदर्न प्रोविंस के अंदर आपको जो मदुरियो ये जो जगह है यहाँ पर आपको इसका टेंथ एडिशन देखने को मिल जाएगा। तो दोनों देशों के बीच में एक आर्मी की ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज देखने को मिल जाती है। कोशिश इस तरह की एक्सरसाइज की यही होती है कि एक दूसरे से बहुत सारी चीज़ें सीखें, सिक्योरिटी कंसर्न से दोनों को कहीं ना कहीं टैकल करने पड़ेंगे, उसमें यहाँ पर बेस्ट प्रैक्टिस एक दूसरे का वो शेयर कर सकते हैं। So that is all about exercise Mitra Shakti. अगला दोस्तों हमारा टॉपिक है बिम्स्टेक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के बारे में। हमारे देखो जो मिनिस्टर हैं पीयूष गोयल जी, इन्होंने ये बोला है कि बिम्स्टेक देशों को ना जल्दी से जल्दी अपना जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है उसको साइन कर लेना चाहिए। अभी तक ध्यान में रखने वाली बात यह है कि बिम्स्टेक कंट्रीज के बीच में एफटीए साइन नहीं हुआ है। बिम्स्टेक देशों की जब मैं बात करता हूं तो यहाँ पर आपको टोटल सात देश देखने को मिल जाएंगे, Bangladesh, Bhutan, Nepal, India, Sri Lanka, Myanmar and Thailand. पहले देखो इसका नाम बिस्टेक था, ठीक है। बिम्स्टेक स्टूड फॉर आपका Bangladesh, India, Sri Lanka, Thailand economic cooperation. फिर इसमें एम म्यांमार ऐड हो गया तो उसका नाम बिम्स्टेक कर दिया गया, but at the same time यहाँ पर आपके नेपाल और भूटान भी बाद में ऐड हो गए एंड वहां से उनकी जो फुल फॉर्म है वो भी बदल गई। अब इसकी यहाँ पे स्टैंड करता है BIMSTEC, Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation के रिगार्डिंग। इसको 1997 बैंकॉक डिक्लेरेशन के माध्यम से स्टैब्लिश किया गया था। इसके हेडक्वार्टर्स आपको ढाका के अंदर देखने को, मतलब सेक्रेटरीट आपको ढाका के अंदर देखने को मिल जाते हैं। जो भी बे ऑफ बंगाल के साथ में टचिंग वाली बाउंड्रीज हैं वो देश यहाँ पे आपको इसके मेंबर्स देखने को मिल जाते हैं। अब देखो एफटीए आप लोग जानते होंगे फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के बारे में। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के अंदर आपकी जो भी गुड्स एंड सर्विसेज होती हैं उनके अंदर जो ट्रेड होता है वो थोड़ा सा आसान कर दिया जाता है, जो आपके बैरियर्स होते हैं, जो टैरिफ होता है उसको यहाँ पे कम कर दिया जाता है। उसके साथ ही साथ आपके इन्वेस्टर्स को प्रोटेक्ट किया जाता है एंड जो आईपीआर होते हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स, उनका भी ध्यान रखा जाता है। अब एक्चुअल में ना देखो बात तो कई बार हुई है कि हमारे पास एफटीए होना चाहिए, जैसे BIMSTEC free trade agreement, sorry free trade framework agreement, ये यहाँ पर लाया तो गया था, पर इसकी कोशिश ये थी कि आपस में डिस्कशंस बढ़ा पाएं कि कैसे हम एफटीए ला सकते हैं। ये एफटीए हुआ नहीं है, ये बस डिस्कशन हुई थी कि कैसे हम कहीं ना कहीं आपस में मिलकर एफटीए ला सकते हैं। उसके रिगार्डिंग यहाँ पे एक ट्रेड नेगोशिएटिंग कमेटी भी बनती है, राइट। पर दिक्कत यही है कि नेगोशिएशन तो 2004 में स्टार्ट हो चुके थे, इवन 2018 में पिछली बार डिस्कशन भी हुआ था इसके ऊपर, पर अभी तक भी ये बातें कंक्लूड नहीं हो पाई हैं। अभी तक भी हम यहाँ पर एफटीए नहीं कर पाए हैं। एफटीए करने से सबको यहाँ पे डेफिनेटली फायदा हो देखने को मिल सकता है। तो कोशिश यही होनी चाहिए कि ये जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट बचा हुआ है बिम्स्टेक कंट्रीज के बीच में, ये जल्दी से जल्दी यहाँ पे हमें देखने को मिल जाए। देखो अगला जो टॉपिक है ना, ये एक्चुअली थोड़ा सा पुराना टॉपिक है, आई थिंक हमारी टीम ने ये मिस कर दिया था, एक स्टूडेंट ने ही मुझे इसके बारे में बताया, ठीक है, maybe I think I missed, तो मेरी गलती है इसके अंदर। एक्चुअल में क्या है ना कि पिछले दिनों के अंदर जो बेलारूस है ना वो एससीओ का मेंबर बन चुका है। आपको मैं थोड़ा सा पहले शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के बारे में तो हमने कई बार डिस्कशन किया है। जब हम बात करते हैं ना एससीओ की, तो आप जानते होंगे 2001 में इसको फाउंड किया गया था। पहले तो देखो इसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज अगर हम बात करें, जैसे Russia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, China, Tajikistan, Uzbekistan, ये थी पहले तो। हालांकि शंघाई 5 कहा जाता था, बाद में एड ऑन होती गई, तो छह कंट्रीज तो पहले ये होगी। उसके बाद 2017 में अगर हम बात करें तो इंडिया और पाकिस्तान दो नए कंट्रीज एड ऑन हुए। उसके बाद ईरान ऐड हो गया, नौवीं कंट्री बन गई। एंड अब जाके जो टेंथ कंट्री एड ऑन हुई है ना वो आपकी बेलारूस है। तो ये 10 देशों के नाम आपको डेफिनेटली पता होना चाहिए कि कौन कौन से 10 कंट्रीज हैं जो आज के समय बेला मतलब इसके एससीओ के पार्ट हैं। बाकी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन आप जानते ही होंगे, बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। अफगानिस्तान और मंगोलिया यहाँ पे इसके दो ऑब्जर्वर स्टेट्स भी हैं। ये तो हमने बहुत बार डिस्कशन किया ही हुआ है, बस ये टॉपिक मिस हो गया था कि बेलारूस ने इसको ज्वाइन कर लिया है, तो प्लीज इसको भी आप नोट कर लीजिएगा। बाकी देखो बेलारूस आप जानते ही होंगे, लोकेशन हमने इसकी बेलारूस की कई बार डिस्कशन करी है। जब भी हम रशिया और यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट की बात करते हैं तो डेफिनेटली बेलारूस का बहुत इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे हमें देखने को मिल जाता है। बाकी ये मिन्स्क आपको इसका बारे में भी पता होना चाहिए।
ठीक है दोस्तों, ये थी आज की डिस्कशन। अब चल लेते हैं अपने पी बाई क्यूज की तरफ। दो सवाल मैं आपके लिए लाया हूं जिनका आंसर आप मुझे कमेंट्स में बताओगे कि इनमें से कौन सा ठीक है एंड कौन सा गलत है। पहला है आपका ला नीना के रिगार्डिंग एंड दूसरा होमवर्क आपका रहेगा फिशिंग ग्राउंड्स के रिगार्डिंग। ये दो स्टेटमेंट्स का आंसर आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हो। कल मैंने आपसे पूछा था कि क्लाउडी नाइट के ऊपर आपके ड्यू ड्रॉप्स फॉर्म क्यों नहीं होते। देखो जो ड्यू होती है ना वो कब फॉर्म होती है? वो तब फॉर्म होती है जब आपका जो एयर का टेम्परेचर, जो हवा का जो टेम्परेचर है वो आपका ड्यू पॉइंट के इक्विवेलेंट आ जाए, राइट। ड्यू पॉइंट वो पॉइंट होता है जब कहीं ना कहीं आपका जो एयर होती है वो पूरी तरह से सैचुरेट हो जाती है विद वाटर वेपर, राइट, जिससे आपका कंडेंसेशन देखने को मिल जाता है। अब दिक्कत क्या आती है, जिस दिन आपकी होती है क्लाउडी नाइट, अब क्लाउड्स हो जाते हैं तो एक तरह से क्लाउड कवर हमें देखने को मिल जाता है। अब जो जो क्लाउड कवर है ना, ये कहना कि जो धरती से जो रेडिएशन होती है उनको एस्केप करने से रोक लेता है, ठीक है, जिससे कहीं ना कहीं क्या होता है, टेम्परेचर हाई हो जाता है। अब टेम्परेचर हाई होगा तो मॉइस्चर एक तरह से कंडेंस नहीं होगा एंड उससे कहीं ना कहीं आपको ड्यू ड्रॉप्स नहीं देखने को मिलेंगी। तो इस तरह से आंसर क्या बनता है इसका, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी कि clouds reflect back the earth's radiation, that is the reason behind कि ड्यू ड्रॉप्स क्यों नहीं फॉर्म होते क्लाउडी नाइट के ऊपर। दूसरा सवाल मैंने आपसे पूछा था कुछ जेट स्ट्रीम्स के बारे में। देखो जेट स्ट्रीम्स की अगर मैं बात करता हूँ तो अपने आप में ये जियोस्ट्रॉफिक विंड्स आपको देखने को मिल जाएंगी, बहुत ही फास्ट आपको देखने को मिलती हैं, अपर ट्रोपोस्फेरिक लेयर्स के अंदर आपको ये देखने को मिल जाएंगी, right, and also they flow from west to east. ये सारे फैक्टर्स आपको पता होंगे, इवन ना कभी ना कभी मेंस के ऊपर भी इस पे अंदर क्वेश्चन आएगा जेट स्ट्रीम्स के ऊपर, तो ये चीज़ आपको अच्छे से रेडी होनी चाहिए। तो जेट स्ट्रीम्स ये कह रहा है कि सिर्फ और सिर्फ नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के अंदर होती है, नहीं, ऐसा नहीं है, दोनों हेमिस्फीयर्स के अंदर देखने को मिल जाएगी। पहला गलत है। दूसरा कह रहा है कि कुछ एक साइक्लोन आई को डेवलप करते हैं। आई आपका ना दरअसल में साइक्लोन में जो काम एरिया होता है ना, जहां पर आपको प्रेसिपिटेशन या विंड्स आपको नहीं देखने को मिलती, उसको आई बोलते हैं। तो ये बात बिल्कुल ठीक है कि कुछ एक साइक्लोन, स्पेशली अगर मैं बात करूं जैसे आपके आ, जो आपके टेम्परेट साइक्लोन्स होते हैं उनमें आई नहीं प्रेजेंट होती, तो कुछ एक साइक्लोन्स ही इसको डेवलप करते हैं आई को, ये बात भी ठीक है। थर्ड स्टेटमेंट की बात करें, यहाँ पर कह रहा है कि temperature inside the eye of a cyclone is nearly 10 degree centigrade less than that of the surrounding. ये नंबर अपने आप में गलत है। अगर हम सरफेस के ऊपर बात करें ना तो सिर्फ आ, मतलब एक दो सेंटीग्रेड का फर्क होता है, इतना ज्यादा नहीं होता। तो यहाँ पर ये थर्ड स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा। तो option number C two only is the correct answer, बाकी दोनों यहाँ पे इनकरेक्ट थे। ठीक है दोस्तों, ये थी आज की डिस्कशन। तीन स्टेटमेंट्स आपके ट्रू एंड फॉल्स के रिगार्डिंग हैं, इनका आंसर आप मुझे बता सकते हो इनमें से कौन सा सही है कौन सा गलत है। कल जो होमवर्क दिया था एक था क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया के बारे में। देखो क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया काफी पुरानी बॉडी है, 2023 में नहीं बल्कि आपकी 1997 के अंदर इसको एस्टेब्लिश किया गया था। तो first statement is incorrect. Montreal protocol बिल्कुल, ये बात बिल्कुल करेक्ट है, हमने काफी डिटेल में डिस्कस किया था ओजोन के बारे में भी, राइट। और एमपॉक्स भी अपने आप में एक वायरल डिजीज ही है, राइट। तो दोस्तों ये थी आज की डिस्कशन। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Thank you very much for joining.